मोदी साहब, आपके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि आप स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को बिल्कुल ख़त्म कर रहे हैं और जो भी बड़े पूंजीपति हैं, बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, उनको सपोर्ट करते जा रहे हैं। राहुल का, राहुल गांधी का इल्ज़ाम ये है कि वडोदरा सिटी के साइज़ में ज़मीन को अदानी को दिया गया सस्ते दाम में, क्या ये सच नहीं है? और केजरीवाल का ये कहना है कि आप अदानी और अंबानी के लिए काम करते हैं, आम आदमी के लिए कुछ नहीं करते हैं। आपका क्या कहना है?
इस देश का दुर्भाग्य है कि कांग्रेस पार्टी के नेता ऐसे लोगों के इनपुट के आधार पर कूद पड़ते हैं जो इल्जाम पिछले तीन तीन चुनाव में गाए जा रहे हैं और जो जनता के गले नहीं उतरते हैं। मैं चाहता हूं कि दिल्ली सरकार में इतना दम होना चाहिए कि वो Gujarat के सरकार के हर कारनामों का अध्ययन करें, बड़े से बड़ी एजेंसी को लगा दें और सुई जितनी भी बुराई हो तो ढूंढ करके निकालें। मैं तो चाहता हूं ये होना चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। ये, ये झूठ बोलने से फायदा नहीं होगा। आज Gujarat का औद्योगिक विकास का जो क्रम है ना, हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज का ग्रोथ 80% ग्रोथ Gujarat में है। कोई तो स्टडी करो। और हिंदुस्तान में हर पांच वर्ष स्टडी होता है कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज में आगे कितने बढ़े, कम करें। भारत का मेरी, मुझे एग्जैक्ट आंकड़े याद नहीं है, इसलिए मेरी कोई गलती हो जाए तो दर्शक मुझे क्षमा करें। मेरा अंदाज है, और शायद पाँच साल पहले इसका सर्वे हुआ है और उसमें शायद देश में स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के नुकसान का प्रमाण शायद तेईस परसेंट से ज़्यादा है। Gujarat में वो सिर्फ पाँच परसेंट है। इसलिए कोई जमीनी हकीकत नहीं। अब जैसे आप मुझे सवाल पूछो कि मोदी जी कांग्रेस ने कहा कि पिछले मंगलवार को आप चंद्र ग्रह पर गए थे, मैं क्या जवाब दूं आपको भाई? कोई यानी कोई बेस हो तो, तो जवाब हो सकता है। अनाप शनाप झूठ, इसके, इसके क्या जवाब होंगे जी?
आप हमेशा अपने भाषणों में यूपीए के भ्रष्टाचार।